दिल्ली में जल संकट बरकरार है लगातार वाटर क्राइसिस की सिचुएशन से लोग जूज रहे हैं हर्याना कहता है पानी तो हम दे रही है लेकिन दिल्ली वालों को ये पानी मिल नहीं रहा है और बून बून के लिए दिल्ली वाले तरस रही है कई लागों में पानी के लिए मारा मारी जैसी स्थिती है एक एक टैंकर के पीछे लोगों की दरजनों के भीड भागते हुई नज़र आती है सुप्रीम कोट ने जल संकट पर आज सुनवाई भी तै की है कल कोट ने जल संकट के लिए आम आद्मेपाजी सरकार को फचकार भी लगाए और आज पानी की बरबादी टैंकर माफिया उपर आक्शन को लेकर डीटेल भी मांगी गई है दिली सरकार के मंतरी आतिशी अक्शरधाम इलाके में इंस्पेक्शन के लिए पहुँचने वाली है पानी की बरबादी कैसे हो रही है पानी की चोरी को लेकर लग रही फचकार के पाद दिली सरकार बैक फुच पर है आतिशी, S.D.M. और A.D.M. के साथ इंस्पेक्शन के लिए पहुँचेंगी और अब सरों से बहुचूदा हालात के रिपोर्ट भी मांगेंगी सुप्रेम कोर्ट ने सखत लहजे में सवाल पूछते हुए आम आदिशी की सरकार से पूछा है कि इतने दिन से जल संकट बना हुआ है अभी तक दिली सरकार ने क्या एक्शन लिया है चैंकर माफियाओं पर अब तक लगाम क्यों नहीं लगी है और ये बड़ा ही वाजिब सवाल है प्रचेंट गर्भी में जो मूल भूत जरूरत है आविशकता है ये कोई डिजायर नहीं है ये वांट है दिली के चानक के पुरी में संचे कॉलनी की एक तस्वीर हमें आपके सामें रख रहे हूँ पानी के लिए कैसी भगदर है सरा ये देखिए एक टैंकर पहुँचा नहीं कि दरजनों पाइप जो है इस टैंकर में लग गए घंटों तक लोग लाइन में खड़े रहते हैं हमारे संबादाता भासकर मिश्टरा जब ग्राउंड पर रियालिटी जानने के लिए पहुँचे तो उन्होंने क्या देखा वो आपके सामने रखते हैं दिली के संजे कैम पे लाके में एक बार फिर से सुबह सुबह जैसे ही टैंकर पहुँचा वही आपड़ा तक्त्री और वही कोशिश की जल्दी से जल्दी जो घंटों का इंतजार था वो खत्म हो जाए जो लोग लाइन में लगे हुए थे पानी भरने के लिए उनके परिवार के जो भी यंग लोग हैं उनके द्वारा ये कोशिश थी कि जल्दी से जल्दी टैंक के उपर में चड़के उसमें पाइप डाल दिया जाए और बरतन जितने भी हैं उसमें पानी भर लिया जाए एक ही बार इस इलाके में टैंकर आता है, इसलिए सुबह के वक्त, नमस्कम साथ से नौ बजे का वक्त जो है, वो इस इंतजार में जाता है कि पानी कैसे इनके घरों तक पहुँचे, हलांकि ये पिछले कुछ सालों में कोई नई तश्मीर नहीं है, इस इलाके में हमेशा इस उसका तक्रीबन 50 फिस्दी पानी या तो बरवाद हो जाता है, या चोरी हो जाता है, या उसका कोई डेटा सरकार के पास में नहीं है, कि आखिर वो पानी कहा गया है, नहीं तो जितना पानी दिल्ली को मिलता है, 1050 mgd पानी, उसको अगर लिटर के हिसाब से कैलकुलेट करे तो दिल्ली में जितने भी लोग रह रहे हैं, उनके हिसाब से हर व्यक्ति को हर दिन 1.500 लिटर आराम से पानी मिल सकता है चानक्यपुरी के लोगों सी, जब हमारे सयोगी भासक मिश्ट्रा ने बात की, तो पानी के संकच पर उनका दर्द छलक पड़ा पीछे जो टैंकर इसमें अलग-अलग पाइप है, क्या एक परिवार के द्वारा एक पाइप इसमें डाला जा रहे हैं, इस तरह कोई नियम है? इसमें अपना खरीद रखा है, नियम बाली कोई बात नहीं है, बहुत से ऐसी ऐसी फामिली है, जिसमें मेल मेंबर नहीं है, पुरुष नहीं है, उनको कैसे पानी बर पाइप? उनका जैसे मेरा भर गया तो बचरा है, तो एक आद बरतन बढ़ दूगा नहीं तो विचारा खाली लेके जाएगा, और कोई इलाज नहीं है, फिर मोती बाग जाएंगे, बेगम जादी मार्केट में जो है, वो ठूटी लगी होई लाइन की वहां से भर के लाते लोग, ए से फेकी टाइम हाता है, यह अभी मॉर्णिंग में ही आया है, बेटा कितने लिटर पानी भरा आपने है, यह तीन लिटर है, यह तो दस यहाँ, इससे दिन बर के काम चल जाएगा, आइडवांस में रखते हैं हम खाली, जरुद पर यह तो हमारा आइडवांस में बाटिया रखते हैं, जो कि भर जाए तो भर जाए, सबका नहीं तो नहीं खाली ले जाते हैं